Hey guys, I hope आप लोग सब अच्छे से हैं। आप लोगों ने मेरे लास्ट वीडियो देखा था, बड़े लोगों ने बड़ा पसंद किया उस वीडियो को, और मुझे रिक्वेस्ट आई थी कि सर बाकी के टर्म्स को भी प्लीज हो सके तो एक वीडियो में एक्सप्लेन कीजिए। तो आज मैंने उस वीडियो का एक सेकेंड पार्ट बनाया है जहाँ पे कुछ टर्म्स बच गए थे जो हम पहले वीडियो में नहीं कर पाए थे, उस टर्म्स को हम यहाँ पे कवर कर रहे हैं, राइट। सो आज का जो हमारा लेक्चर रहेगा that would be a basic terms part 2। This is the second part. अगर आप पहले फर्स्ट पार्ट नहीं देखे हो तो पहले वो देखिएगा, उसके बाद में इस पे आइएगा, ज्यादा समझ में आएगा। सो, आज मैं आपको स्टार्ट कर रहा हूं accounts के कुछ टर्म्स और सिखाना। हमने उस वीडियो में, लास्ट वीडियो में 7 से 10 टर्म्स देखे थे, आज हम और कुछ 5-7 टर्म्स जो बच गए हैं वो हम फिनिश करेंगे। सबसे पहले टर्म से मैं स्टार्ट करने वाला हूं। The first term of accounting is depreciation. आज का हमारा फर्स्ट टर्म रहने वाला है Depreciation. बड़ा ही सिंपल सा टर्म है Depreciation. Depreciation को हिंदी में कहा जाता है घसारो, या गुजराती में बोलो आप, in different languages it is termed as घसारो, जिसको इंग्लिश के भाषा में कहा जाएगा वेयर एंड टेयर, राइट। अब ये वेयर एंड टेयर बेसिकली क्या होता है, देखो एक बात समझना, आप जब भी कोई एक एसेट परचेस करते हो वो एसेट हमेशा सेम प्राइस पे नहीं रहता है। After certain amount of time उन एसेट्स की वैल्यूज कम हो जाती है। एग्जाम्पल मैं आपको दूंगा। फॉर एग्जाम्पल भैया ये मैंने एक मोबाइल फोन लिया है, right. This is a particular mobile phone which I have bought, okay. अब ये फोन को मैंने बाय किया था 50,000 रुपीज में। I have bought this phone for 50,000 rupees. ये मैंने बाय किया था फर्स्ट जैन 2019 को, ओके। अब फर्स्ट जैन 2019 को मैंने इस फोन के लिए 50,000 रुपए दिए थे। अब आज आ गया है, सपोज करते हैं टुडे इज फर्स्ट जैन 2020, तो आपको क्या लगता है अब 1 जनवरी 2020 मतलब एक साल बाद में, आफ्टर 1 ईयर, क्या ये फोन वापस 50,000 में बिकेगा? क्या ये फोन 50,000 में बिकता है? नहीं, ऑलवेज इनकी वैल्यू कुछ कम हो जाती है। मे बी पॉसिबल है 35,000 में जाए, तो कहीं ना कहीं 50,000 रुपीज इसकी प्राइजेस में गिर जाते हैं। क्यों गिर जाते हैं? क्योंकि जब आपने लिया था वो फोन नया था, आपने उस फोन को एक साल यूज किया है, यूज करने से, उसको यूज करने से उसकी वैल्यू कम होती है। This is basically depreciation, right. हर चीज में ऐसा होता है। Suppose you purchased a car, आपने एक कार ली फॉर रुपीज 10 लाख। अब आपको क्या लगता है ये कार 5 साल बाद 10 लाख की रहेगी? No, the value keeps on decreasing. हो सकता है पहले साल वैल्यू 1 लाख से कम हो गई है, मतलब एक साल बाद बेचो तो हमें शायद 9 लाख मिले। हो सकता है दूसरे साल वैल्यू 2 लाख से कम हो गई हो, भैया दो, दो साल बाद बेचेंगे तो शायद उस गाड़ी का हमको 7 लाख मिले। तो उसकी वैल्यू हर साल गिरती रहती है। उसे accounts में कहा जाता है Depreciation, जिसको हम प्यार से बुलाते हैं डेप्री, राइट। इसे कहा जाएगा Depreciation. सो Depreciation की बेसिक डेफिनेशन क्या हो जाती है? Depreciation means sudden reduction in the value of an asset because of its regular use और वेयर एंड टेयर, राइट। उस एसेट्स को बार-बार यूज करने से उनकी वैल्यूज जो कम होती है, that is termed as depreciation.
Depreciation हमारे लिए एक एक्सपेंस होता है, it's an expense for us in accounts, हमारे लिए एक एक्सपेंस होता है, इसलिए उसको हम Accounts में पीएनएल में लिखते हैं, अकाउंटिंग लैंग्वेज में प्रॉफिट एंड लॉस में उसको लिखा जाता है। So this is our first term for the day. आज मैंने आपको सिखाया आपका सबसे पहला टर्म, और हमारा सबसे पहला टर्म था Depreciation. ठीक ठाक है, आगे बढ़ेंगे, coming to the next one. अब हमारा सेकेंड टर्म आता है bad debt. This is our second term जिसको कहा जाता है बैड डेट। मैंने मेरे पहले वीडियो में भी कहा था, इसको डेट बोलना, डेप्थ मत बोलना। This is not bed depth, it is bad debt. B is silent. Okay, so now what this bad debt means. देखो नाम भी चिल्ला चिल्ला के कह रहा है बैड डेट। डेट मतलब होता है डेटर्स, जिससे पैसे लेने हैं। अब वो डेटर्स अगर बेड हो जाते हैं, मतलब गंदे हो जाते हैं, छी हो जाते हैं, तो उसे हम बोलते हैं बैड डेट। मतलब एक तरह से आपके डेटर्स बेड हो गए, मतलब आपके डेटर्स आपको पैसे देने वाले नहीं हैं, आपके डेटर्स डूब गए, आपके डेटर्स अब नहीं रहे या किसी भी रीजन से आपको पैसा नहीं आना है। So that is known as bad debt. एक तरह से बैड डेट को हम बोलते हैं पार्टी उड़ गई, राइट। हम बोलते हैं हिंदी में पार्टी उड़ गई। पार्टी उड़ गई मतलब भैया हमारा पैसा डूब गया, हमारा पैसा चला गया, अब वो पैसा हमें वापस से मिलना नहीं है। Bad debt normally term business languages में यूज किया जाता है, बिजनेस टर्म्स में यूज किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक पार्टी को, आ, टेन थाउजेंड के गुड्स बेचे, राइट। मैंने उन पार्टी को अगर दस हजार के गुड्स बेचे, एक महीने बाद में उस पार्टी ने मुझे फाइव थाउजेंड का पेमेंट दे दिया, राइट। अब बाकी फाइव थाउजेंड का पेमेंट अभी भी आउटस्टैंडिंग है, बाकी फाइव थाउजेंड का पेमेंट अभी भी आउटस्टैंडिंग है। मैंने उसको बहुत फोन किए, बहुत फोन किए, पेमेंट नहीं आया। फिर पता चला एक दिन भैया वो तो दुकान ही बंद है, वो आदमी गायब है, पैसा आने वाला ही नहीं है। तो मैं वापस मेरी शॉप पे आया, मैंने मेरे अकाउंटेंट को बोला ये पैसा नहीं आना है, इस पार्टी को बैड डेट कर दे, मतलब ये पार्टी अब पैसा नहीं देगी, राइट it as कि ये पैसा डूब गया। तो जब भी हम बैड डेट करते हैं, बैड डेट हमारे लिए एक्सपेंस होता है, बैड डेट हमारे लिए एक एक्सपेंस होगा क्योंकि हमारा पैसा डूब जाता है, राइट। ये हमारे लिए एक एक्सपेंस होगा क्योंकि हमारा पैसा डूब जाता है। बट इसका एक दूसरा साथ साथ मैं बताता हूं, कभी कभार उल्टा भी होता है कि कोई पार्टी थी जो तीन साल पहले हमसे पैसा लेके चले गया, कोई क्लाइंट था, कोई डेटर था जो तीन साल पहले हमसे पैसे लिए थे, उसने पैसा दिया नहीं, अचानक चार पांच साल बाद वो वापस हमें मिलता है, हमें मिलता है और अचानक से उसका मन बदल जाता है, हृदय परिवर्तन हो जाता है, right. He comes to us, बोला यार तेरा पैसा बाकी था मोहित यार, मुझे देखो फाइव थाउजेंड देना पेंडिंग था यार। मैंने बोला हाँ पेंडिंग तो था तेरा। बोला यार आज मेरे पास पैसे, एक काम कर तू तेरा हिसाब रख। तो कभी कभार हमें हमारे पुराने डूबे हुए पैसे वापस से मिल जाते हैं, long after years, it can be three years, five years, कभी भी। तो अगर ऐसा डूबा हुआ पैसा वापस कभी आ जाता है तो उसके लिए टर्म होता है and that is known as bad debt recovered. इस टर्म्स को कहा जाता है बैड डेट रिकवर्ड। ये हमारे एक नया टर्म होता है। ये बैड डेट रिकवर्ड टर्म कब यूज होगा? जब हमारा पुराना डूबा हुआ पैसा आज हमें अचानक से मिल जाता है तो उसे कहा जाता है बैड डेट रिकवर्ड। जिस तरह से बैड डेट आपके लिए एक्सपेंस था, बैड डेट रिकवर्ड आपके लिए इनकम होती है, आपकी कमाई होती है बैड डेट रिकवर्ड, क्योंकि आपका डूबा हुआ पैसा आपको वापस से आ जाता है। सो अभी हमने दो टर्म्स और सीखे, हमने सीखा पहला बैड डेट मतलब पैसा डूब जाना, पार्टी उड़ जाना, एंड बैड डेट रिकवर्ड मतलब हृदय परिवर्तन हो जाना, भैया वापस से पैसा मिल जाना, उसे कहा जाएगा बैड डेट रिकवर्ड। ठीक ठाक है, this were our second terms. Come to the next one. अब बड़े बच्चे इसमें कंफ्यूज होते हैं और बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। दे यूज टू टर्म्स, अ, मतलब सब्स्टिट्यूशन में यूज करते हैं, कभी इनकम बोलेंगे और कभी वो लोग बोलते हैं गेन। बट Accounts इतना सिंपल नहीं है, Accounts आपको दोनों को साथ में यूज करने नहीं देगा। You can't say both the terms जब भी आपका मन हो, यार आज तो मुझे 500 रुपए की इनकम हुई, क्या बात है, यार आज तो मुझे 500 रुपए का गेन हुआ, क्या बात है यार, पहले इनकम बोला फिर गेन बोला। Does both the words has same meaning? क्या इन दोनों का मीनिंग सेम होता है? ऑफ कोर्स नॉट। आप नहीं बोल सकते कि दोनों का मीनिंग सेम होता है। ठीक है, कहने के लिए दोनों हमारे लिए एक तरह की इनफ्लो है, हमारे पास पैसा आया है, बट Accounts आपको दोनों वर्ड को एक पर्टिकुलर पॉइंट पे साथ में यूज करना अलाउ नहीं करेगा। Accounts के हिसाब से इनकम और गेन्स अलग-अलग समय पे यूज किए जाने चाहिए। इनकम वर्ड नॉर्मली कब यूज होता है? इनकम वर्ड नॉर्मली यूज होता है जब आपको किसी तरह की अर्निंग्स होती है, आपको किसी तरह की अर्निंग्स होती है, बट वो अर्निंग्स होती है आपको बिजनेस से। अगर आपको अपने बिजनेस से किसी तरह की कमाई होती है तो आप बोलोगे क्या बात है, इनकम हुई है। Vice versa, vice versa. Gain word भी हम यूज तो करेंगे अर्निंग के लिए ही, मैं ये नहीं बोल रहा गेन अर्निंग के लिए यूज नहीं करेंगे, बट ये गेन आपको अदर देन बिजनेस से मिलता है, ये आपको बिजनेस से नहीं मिलेगा। It would be other than business activity, ये बिजनेस एक्टिविटी के अलावा कहीं से मिलेगा तो उसे कहा जाता है, उसे कहा जाएगा गेन। एग्जाम्पल देता हूं, चलिए मेरा प्रोफेशन है, I am a teacher, right, I am a teacher, I teach many students. So मेरे लिए मेरा प्रोफेशन हो जाता है, मेरा बिजनेस हो जाता है ट्यूशंस पढ़ाना, right, I give coaching to different amount of students. So अगर किसी दिन ऐसा हुआ कि भैया मेरे पास 5-10 नए एडमिशन आए, मैं घर जाऊंगा, मम्मी को बोलूंगा मम्मी आज 10 बच्चे नए आए, मेरे को 1 लाख रुपए की इनकम हो गई। क्या बोलूंगा मैं, मेरे पास 10 बच्चे नए आए, मुझे 1 लाख रुपए की इनकम हो गई, बिकॉज वो मेरा बिजनेस है, that is my profession to teach students, वो मेरा काम है। तो अगर उससे मुझे कुछ पैसा मिलेगा that would be income for me, vice versa. दूसरा, मैंने कोई प्रॉपर्टी ली थी 30 लाख रुपीज में, एक साल रखा उस प्रॉपर्टी को, वो 35 लाख की हो गई, मैंने उसको बेच दिया, तो मैंने कितना कमा लिया, 5 लाख कमा लिया। अब मैं घर जाके ये नहीं बोलूंगा मम्मी मुझे 5 लाख की इनकम हुई है, नो, मैं बोलूंगा मम्मी मुझे 5 लाख का गेन हुआ है, मुझे प्रॉफिट गेन हुआ है, यहां मेरा इनकम नहीं है, ये मेरे लिए गेन मानी जाती है। And that is the reason इसको क्यों गेन मानी जाए, क्योंकि प्रॉपर्टी लेना, प्रॉपर्टी बेचना, that is not my job, वो मेरा काम नहीं है, वो तो साइड साइड में कभी कभार हम कर लेते हैं, सो उसे कहा जाएगा गेन। लॉटरी लगना, it's a gain, it's not income. Lottery हमारा बिजनेस नहीं है, वो हमारे लिए गेन होता है। तो ध्यान रखना, बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं इनकम और गेन्स के अंदर। इनकम बिजनेस एक्टिविटीज से होती है, जबकि gain other than business activity से रहेगा। सो ये हो जाता है हमारा आज का तीसरा term, this is our third term, that is income and gains. Coming to the fourth one. अब ये फोर्थ टर्म थोड़ा सा मैजिकल है, क्योंकि इसमें पता नहीं मुझे समझाने की जरूरत क्यों पड़ती है, बच्चे इसमें क्यों कंफ्यूज होते हैं यार। स्टॉक तो बड़ी सिंपल सी बात हो जाती है, इसमें क्या नया है। I don't know why people are afraid of stock. Sir stock क्या होता है? अरे बेसिक सिंपल सी बात है, एकदम कॉमन सेंस की बात है। आपने टोटल जितना परचेज किया माइनस जितना आप बेच दोगे, जो बच जाता है दैट इज योर स्टॉक।
राइट? आपने जितना परचेज किया माइनस आपने जितना बेच दिया, that is a stock. I assume कि ओपनिंग कुछ नहीं था, क्लोजिंग कुछ नहीं है, हमारे पास पहले कुछ नहीं था, हमने आज ही परचेज किया है। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपने 10,000 इलेक्ट्रॉनिक केबल्स, मोबाइल चार्ज करने वाले केबल्स परचेज किए थे, right? Any type of C type, ये टाइप, वो टाइप, जो आपको अच्छा लगे। तो आपने 10,000 यूनिट्स परचेज किए, 10,000 में से भैया आपने 8,000 यूनिट्स बेच दिए, 10,000 में से आपने 8,000 यूनिट बेच दिए, तो आपके पास कितना बचेगा? 2,000 unit, that becomes your stock. तो स्टॉक बड़ा ही सिंपल है। स्टॉक मतलब जो आपके पास बच गया सब बेचने के बाद में, आपने जितना खरीदा, जितना बिक गया, लास्ट में जो आपके पास रह जाता है दैट इज योर स्टॉक। और सर ये स्टॉक आपके लिए एसेट है, आपके लिए पूंजी है, क्योंकि आज बचा है कल वापस बिकेगा, वापस पैसे कमा के देगा। सो दिस स्टॉक, ये स्टॉक आपके लिए हमेशा से एसेट रहने वाला है, ये आपके लिए वेल्थ रहने वाली है, क्योंकि इसकी वैल्यू है। आज नहीं तो 2 महीने बाद बिकेगा, बट ये बिकेगा जरूर, और जब भी बिकेगा आपको पैसा कमा के लाके देगा। Therefore this stock is an asset for you. So stock बड़ा ही सिंपल है, बट ये ध्यान रखना स्टॉक टर्म आप बिजनेस गुड्स के लिए यूज करो, बाकी गुड्स के लिए यूज मत करना। तुम्हारे पास लैपटॉप का कितना स्टॉक है? एक। No, laptop is not by business, वो तो मेरा ऐसे ही इन्वेस्टमेंट होता है, मैं उस पर यूज करता हूँ। सो बाकी चीजों के लिए स्टॉक टर्म को यूज मत करना, स्टॉक टर्म को खाली बिजनेस गुड्स के लिए यूज करना। आपका जिस चीज का बिजनेस है वो गुड्स अगर बच जाएंगे तो वो आपके लिए स्टॉक रहेगा। Don't use this word for general purpose other than business goods, right? So this is our stock, this is our fourth term. अब next one, my favourite one, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, प्लीज ध्यान देना। दो टर्म्स होते हैं, trade discount and the second one is cash discount. पहला टर्म था Trade Discount, दूसरा टर्म है Cash Discount. नॉर्मली हम डिस्काउंट जब भी सुनते हैं हमें लगता है डिस्काउंट मतलब एक तरह से हमें पैसा किसी ने को कम देना पड़ा या किसी ने हमको पैसा कम दिया, right? That is discount. But business में अलग तरीके की होती है। मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगा, राइट? मैं आपको एक कहानी बताता हूं। हम बात करते हैं हमारी फेवरेट मैगी का, right? This is our Maggi noodle. वैसे तो नूडल ही होता है, उसको मैगी कहा जाता है because it's a great brand और उसके नाम से आजकल जाने जाती है हर चीज। Okay, so it's a type of great noodle. अब मैगी वाले ने जब मैन्युफैक्चर मैगी बनाई, अपनी फैक्ट्रीज के अंदर मैगी बनाई गई फर्स्ट टाइम, तो उसने जब उसकी पैकिंग की थी, उसने उस पैकेट पे पहले दिन लिख दिया कि भैया M R P is rupees ninety, right? यार उसने जिस दिन बनाई उसी दिन उसने लिख दिया M R P is rupees ninety. अब मैगी जिसने बनाई है, that is the manufacturer, that is the producer, right? अब जिसने मैगी बनाई वहां से लेके यहां तक हमारे पांच तक पहुंचने में हम है final customer, okay, we are the final customer. हमें भी एमआरपी 90 ही दिखती है पैकेट के ऊपर, तो ये कैसे जादू हो गया? अगले ने 90 में बनाया, हमको 90 में बेच रहा है, इज इट फैक्ट? नो। वो 90 एमआरपी लिखता है हमारे लिए, बट वो आगे बीच वाले मिडल मैन को 90 में नहीं देता, वो ऐसे डील करता है। चलो मैगी वाले ने सबसे पहले एक स्टॉकिस्ट को पकड़ा, जिसको हम डिस्ट्रीब्यूटर्स भी बोल सकते हैं, राइट। अब वो डिस्ट्रीब्यूटर को मैगी वाले ने पकड़ा, उसको बोला चल भाई कितना माल चाहिए बता, how many goods you want. Distributor को पकड़ा गया, तो डिस्ट्रीब्यूटर ने बोला ठीक है एक काम कर, 100 कार्टून भेज दे, ओके। अब मैगी वाला क्या उसको 100 कार्टून 90 में देगा? नहीं, वो उसको Trade Discount देता है, any amount of trade discount. कभी परसेंटेज में होता है Trade Discount, कभी अमाउंट में होता है। तो उसने सपोज बोल दिया कि नहीं तेरे को मिलेगा 40 रुपए Trade Discount में, मतलब जो भी एमआरपी होगा उस पर 40 रुपए कम में मिलेगा। मतलब इस बंदे को भले एमआरपी 90 है बट इसको मिला वो प्रोडक्ट 50 रुपीज में, राइट। अब ये डिस्ट्रीब्यूटर था, डिस्ट्रीब्यूटर जाके देता है स्टॉकिस्ट को, जो एरिया वाइज होते हैं, राइट। उसने दिया स्टॉकिस्ट को, या फिर आप पकड़ लो होलसेलर को, चलो चेन छोटी कर देते हैं, होलसेलर को दे दिया। होलसेलर को उसने बोला भैया कितना चाहिए, होलसेलर ने बोला एक काम करो मुझे 20 कार्टून भेज दो, राइट। इसने 100 लिए थे, अगला 20 मांग रहा है, बोला मुझे 20 कार्टून भेज दो, बोला ठीक है, एमआरपी पे 20 रुपीज Trade Discount मिलेगा, मतलब इसको कितना मिला, इसको मिला 70 में, ओके। अब ये होलसेलर देता है रिटेलर को, राइट। अब इसने दिया रिटेलर को, रिटेलर को कहा जाएगा मैगी चाहिए, हाँ बोला, बोला एक कार्टून भेज दो, राइट, यू से मी जस्ट वन कार्टून, वो खाली वन एक कार्टून मांग रहा है। तो उसको कहा गया भैया आपको 80 में मिलेगा, ओके। उसको 10 रुपए Trade Discount दिया। आप मानो कि इधर से Trade Discount की चेन चालू हुई थी और Trade Discount हर किसी को दिया जा रहा है, तो क्या इस डिस्ट्रीब्यूटर को खुश होना चाहिए मेरे को 40 रुपए का Trade Discount मिला? Sir it's normal, trade discount is a discount which is normally given in trade. आपने कुछ झंडे नहीं गाड़े डिस्काउंट लेके, वो हर किसी को डिस्काउंट देते हैं क्योंकि उनको फाइनल एमआरपी को मेंटेन करना है, इसलिए वो डिस्काउंट बिजनेस में हर किसी को देते हैं। ये डिस्काउंट आपके लिए इनकम नहीं है, इनफैक्ट ये डिस्काउंट ही नहीं है, ये डिस्काउंट ये तो खाली बात करने का तरीका है। आपको कोई पूछेगा आपने मैगी कितने में ली, तो आप ये नहीं बोलोगे 90 माइनस 40 Trade Discount मिलके मेरे को 50 में मिली, नो, आप ये बोलोगे मैंने 50 में ली, उसकी प्राइस ही 50 है, एमआरपी को आप कंसिडर नहीं करोगे। एंड दैट्स द रीजन कि Trade Discount को Accounts में लिखा ही नहीं जाता है, क्योंकि सच में Trade Discount को डिस्काउंट नहीं है, it is just a basic way of dealing just with a motive of maintaining the final MRP. Last MRP को मेंटेन करने के लिए हम ये डिस्काउंट देते हैं। सो, कभी भी Trade Discount को डिस्काउंट मत मानना, Trade Discount आपके लिए इनकम नहीं है, इनफैक्ट Trade Discount को कंसिडर ही मत करना, वो डिस्काउंट नहीं है। आपको नेट जितने में मिला Trade Discount माइनस होने के बाद आप उतने में रिकॉर्ड करोगे। एग्जाम्पल, हमने 90 रुपीस के 1000 यूनिट्स बेचे, मतलब हमने सामने वाले को दिए 90,000 एमआरपी के, बट हमने उसको दिए 50 रुपीस में, मतलब हमने दिया 40 रुपीस का Trade Discount, हमने दिया 40 रुपीस का Trade Discount, मतलब मैंने डिस्काउंट दिया 40,000 का, this was my trade discount, मैंने डिस्काउंट दिया 40,000 का, उसको कितने में आया, 50,000 में पड़ा। तो वो ये सब चीजों को नहीं देखेगा, वो अपने बुक में रिकॉर्डिंग करेगा सिर्फ 50,000 की, कि भाई मैंने 50,000 का मैगी खरीदा, खत्म।
वो दूसरा कुछ भी देखने वाला नहीं है, वो और दूसरा कुछ भी देखेगा नहीं, वो 50,000 की एंट्री करेगा, वो ऐसी एंट्री नहीं करेगा मैंने 90,000 का गुड्स आया, 40,000 मुझे डिस्काउंट मिला, नो नो नो, 40,000 वो डिस्काउंट नहीं गिना जाता है because it's a trade discount. तो इस स्टोरी का मॉरल क्या हुआ? सिंपल सा final moral, trade discount is not to be written in the books of accounts. Trade discount हम अकाउंटिंग बुक में नहीं लिखते हैं। क्यों? क्योंकि वो डिस्काउंट सामान्य है, it's a normal discount which is given to each and every individual who are in that particular business. जो हर आदमी को मिलता है, वो कोई स्पेशल लोगों को किसी स्पेशल सिचुएशन में नहीं दिया गया है, वो हर किसी को मिलेगा। That is basically trade discount. अब कहानी होती है भैया दूसरे की, that is what is this cash discount? A very beautiful term. Cash discount क्या होता है sir? Cash discount is a special discount, ये हर किसी को नहीं मिलता है। आप जाओगे मिलेगा, मैं जाऊंगा मिलेगा, नो नॉट लाइक दैट। ये कुछ स्पेसिफिक सर्कमस्टेंसेस में मिलता है। मतलब कैसे मिलेगा? बड़ा ही मैजिकल टर्म है। मैंने कहा था this is perfectly cash discount एक स्पेसिफिक सिचुएशन है, ये हर किसी को डिस्काउंट दिया जाता नहीं है, ये एक स्पेशल सिचुएशन है जो बहुत ही स्पेशल कंडीशन में मिलती है, जो हर किसी को नहीं मिलेगी। चलिए डिटेल में समझते क्या होता है। Cash discount बेसिकली एक ऐसी सिचुएशन है जहां पे आप कैश पेमेंट करोगे तो ही आपको डिस्काउंट मिलेगा। मैं आपके लिए एक इलस्ट्रेशन बनाता हूं पूरा का पूरा। I went to a textile shop, right? मैं मेरे एरिया के आसपास में एक टेक्सटाइल शॉप पे गया। उस टेक्सटाइल शॉप पे जाके मैंने पूछा कि भैया ये साड़ी कितने की है, what is the cost of this particular sari? उसने बोला 500 रुपीज की है। मैंने बोला ठीक है भैया, एक साड़ी 500 रुपीज की है, मुझे 1000 साड़ीज चाहिए। ठीक है, तो अगर 1000 साड़ीज चाहिए मतलब आपका टोटल हिसाब हो जाएगा 5 लाख का। आपका टोटल हिसाब हो गया 5 लाख। मैंने बोला डन है, सही बात है। पेमेंट टर्म्स क्या है, पैसा कैसे देना है? उसने कहा आपको पेमेंट करना है 60 डेज के अंदर, मतलब जिस दिन आपका बिल बनेगा उसके 60 दिन में आपको पेमेंट करना है। मैंने बोला ओके, ये बात तो सही है, चलो 60 दिन में 5 लाख देना है। अगर मैं आपको अभी कैश दूं तो? सामने वाले ने बोला ऐसी बात है, अगर अभी रोकड़ा दोगे, अभी कैश दोगे तो मैं आपको 10% Cash discount दूंगा, मतलब जितना भी बिल अमाउंट है उसका 10% मैं आपके लिए लेस कर दूंगा as a part of cash discount. ये ऐसा डिस्काउंट है जो खाली उनको मिलता है जो कैश पेमेंट करते हैं। तो मैंने, मैंने उसको ऑन द स्पॉट कैश दिया, इसलिए उसने मुझे 10% Trade Discount दिया। मतलब अब मुझे बिल कितना पे करना है, 4.5 लाख का। अब आपको क्या लगता है ये जो बेनिफिट मुझे मिला है 50,000 का, वो क्या मैं आगे अपने बायर को पास ऑन करूंगा? नो, ये बेनिफिट मेरा पर्सनल है। I made the payment in cash, ये स्पेसिफिकली मुझे मिला है, इसलिए ये मेरी इनकम है क्योंकि मैंने पेमेंट कैश किया है, रोकड़ा पेमेंट दिया है। So this is income for me and उस इनकम को हम अपनी अकाउंटिंग बुक में लिखते हैं। इसको नॉर्मली मार्केट लैंग्वेज में, बिजनेस लैंग्वेज में इसको वटाव कहा जाता है, राइट? सो गुजराती हिंदी लैंग्वेज में इसको वटाव कहा जाएगा। अगर कभी आप अपने पेरेंट्स से डिस्कस करोगे तो वो आपको बहुत अच्छे से समझा पाएंगे कि ऐसे तो नॉर्मल है हमारे लिए, दो परसेंट पांच परसेंट हमें Trade Discount इजीली मिल, सॉरी Cash Discount हमें बहुत इजीली मिलता है। That is a business thing. So cash discount आपके लिए इनकम होगी अगर आपको मिल रहा है तो, अगर आप दे रहे हो तो वो आपके लिए एक्सपेंस होगा, क्योंकि Cash Discount हम देते हैं खाली उन लोगों को जो हमें कैश पेमेंट देते हैं। अब आप सोचोगे कि सर क्यों दिया Cash Discount, नहीं देते तो पचास हजार का फायदा था। सर बिजनेसमैन हरेसमेंट नहीं चाहता, परेशानी नहीं चाहता। यार आज गुड्स देखो, साठ दिन बाद में उस आदमी को फॉलो अप लो, पैसा आया कि नहीं आया, कितनी बार पैसा डूब जाता है, साठ दिन में पार्टी कहीं की कहीं पहुंच जाती है। तो बिजनेसमैन सोचता है माल बिका पैसा मिला, चल कोई बात नहीं, जहां सत्तर हजार कमा रहे थे बीस हजार कमाया, फटाफट ट्रांजैक्शन खत्म हो गया। अब ना उसको मेरे से मतलब है ना मुझे उससे मतलब है, एक चैप्टर क्लोज, आगे बढ़ते हैं। तो वो लोग Cash Discount देते हैं जिससे उनको मेहनत कम करनी पड़े, उनको हरेसमेंट कम हो। भले जहां उसको सेवेंटी थाउजेंड मिल रहे थे पांच लाख पे, पचास हजार सामने वाले को दे दिया, उसको बीस हजार ही मिल रहे हैं, बट कम से कम मिल गया, ट्रांजैक्शन क्लोज, आगे बढ़ते हैं, राइट। इसलिए Cash Discount बिजनेसमैन देता है अपने हरेसमेंट को कम करने के लिए, right. So this is basically cash discount. It is treated in the books of accounts, उसको अकाउंटिंग बुक में लिखा जाता है, आइदर एज एन इनकम अगर आपको डिस्काउंट मिल रहा है तो, और आइदर एज एन एक्सपेंस अगर आप किसी को डिस्काउंट दे रहे हो तो। बट ध्यान रखना Cash Discount खाली तभी मिलेगा जब पेमेंट हो रहा है, पेमेंट आइदर इन कैश और वाया चेक। आप अगर पेमेंट करोगे तो ही मिलेगा, वरना नहीं मिलेगा। क्रेडिट ट्रांजैक्शन में Cash Discount नहीं दिए जाते हैं, ठीक है। This was my next one and the, uh, last topic mostly, but बहुत बड़ा टॉपिक है, ध्यान देते रहना, and that, that is capital and revenue. Capital में भी दो होते हैं, एक होता है capital income जिसको आप कैपिटल रिसीट्स भी बोल सकते हो, एक होता है capital expenditure. वैसे ही revenue में भी दो होते हैं, एक revenue income जिसको आप revenue रिसीट्स भी बोल सकते हो, और एक revenue एक्सपेंसेस। ओके, अब इन टर्म में क्या फर्क रहता है वो देखेंगे। What are the basic difference in these particular terms, in term में क्या फर्क रहता है, what is capital income and capital expenditure and what in revenue receipts and revenue expenses. देखो नाम बता रहा है कैपिटल, कैपिटल हमेशा होता वही चीज है जिसके कारण एसेट्स और लायबिलिटीज में फर्क पड़ रहा हो। मतलब आप जब भी कैपिटल एक्सपेंस करोगे या आप capital income करोगे तो आपके एसेट्स और लायबिलिटीज में फर्क पड़ना ही पड़ना है। There would be a great change in assets और लायबिलिटीज। मतलब अगर आपने कैपिटल एक्सपेंस किया तो दो चीजें हो सकती है, या तो आपने कोई एसेट खरीदा मतलब आपका एसेट बढ़ जाएगा, या आपने कोई लोन पेमेंट किया है मतलब आपकी लायबिलिटी कम हो जाएगी। तो capital expenditure से हमेशा एसेट्स और लायबिलिटीज में फर्क पड़ना ही पड़ना है। Capital income और कैपिटल एक्सपेंसेस से हमेशा एसेट्स और लायबिलिटीज में फर्क पड़ेगा ही पड़ेगा, जबकि revenue में ऐसा नहीं होता। Revenue is a basic regular business expenses, बिजली का बिल भरा, लाइट बिल भरा, कमीशन, ये बेसिक बिजनेस एक्सपेंसेस और बेसिक बिजनेस इनकम है, इनसे एसेट्स और लायबिलिटीज में कोई भी फर्क पड़ता नहीं है। And that's the reason revenues are recurring in nature. ये बार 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 होते रहते हैं, हर महीने में, हर दो तीन महीने में आते रहेंगे ये आपके पास, ये रिकरिंग नेचर के होते हैं। जबकि capital expenses are non recurring in nature, ये नॉन रिकरिंग होते हैं। आपने बिजनेस के लिए जमीन खरीदी, लैंड खरीदा, it's a capital expenditure.
आप क्या हर रोज जमीन खरीदते हो? नो, बट आपने बिजनेस के लिए रॉ मटेरियल खरीदा, वो रोज का काम है यार, रॉ मटेरियल लिया, वापस खत्म हुआ, वापस मंगाया, it's a revenue expense, right. So ध्यान रखना, कैपिटल मतलब नॉन रिकरिंग नेचर का होता है, revenue मतलब रिकरिंग नेचर का होता है। कैपिटल हमेशा या तो एसेट क्रिएट करेगा या तो लायबिलिटी को डिस्ट्रॉय करेगा, जबकि revenue के कारण ना कैपिटल में फर्क, लायबिलिटी में फर्क पड़ेगा, ना एसेट में फर्क पड़ने वाला है, right. So this was my last term. अब वैसे तो बच्चा लोग मैंने मेरे हिसाब से सारे के सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स कवर कर लिए। It's not possible to cover every particular terms of accounts, accounts is very vast. Then too आप लोग फ्री हो, आप मुझे जो नीचे स्क्रॉल हो रहा है राइट, उस नंबर पे आप मुझे मैसेज छोड़ सकते हो कि सर हमें ये टॉपिक और सिखाइए। 100% मैं कोशिश करूंगा मैक्सिमम लोगों की जरूरत को सेटिस्फाई करने की। आइदर आप कमेंट सेक्शन में जाके लिख सकते हैं कि आपको और क्या-क्या जानना है accounts के बारे में, राइट। सो मैं 100% बहुत खुश रहूंगा आपको उन चीजों के लिए हेल्प करने के लिए, और कोशिश करूंगा मेरी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको उन चीजों के बारे में भी डिटेल में एक्सप्लेन कर सकूं। ठीक ठाक है, तो इस तरह से मैंने बेसिक टर्म्स मैक्सिमम कवर कर लिए हैं। फर्स्ट वीडियो सेकंड वीडियो दोनों देखिएगा, accounts आपको स्टार्टिंग के लिए बहुत ईजी हो जाएगा। आज के लिए इतना ही रखेंगे guys, bye bye for the day.